आग तक आपने इस धर्ती पर मौजूद बहुत सारी अमेजिन और मिस्टीरियस चीजों के बारे में सुना होगा लेकिन इस लीडियो में मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ वो आपके ब्रेन को सोचने पर जरूर मजबूर कर देगी 1971 1971 महीना था अगस्त मैरिया गोमेज वो नार्मली अपने किचन में काम कर रही थी और उन्होंने अपने किचन के फ्लोर पे एक अजीब सा सिंबल एक चिन ने देखा कुछ बना हुआ था वहा पे और जब उन्होंने गोड से ध्यान से देखा तो उन्होंने पाया कि वहाँ पर एक चाहरा बना हुआ है और ये चीज बहुत ही स्केरी चीज थी उन लोगों के लिए क्योंकि फ्लोर पर अगर कोई दाग होता तो चल जाता नॉर्मली बड फ्लोर पर चाहरा कैसे बन गया फिर उन्होंने बहुत सारे वो जो हते हैं ना रिमूवर उनसे उसको रिमूव करने का कोस्स किया और उसके बाद वो वहाँ पर से रिमूव होई नहीं रहा था भले आप चाहे जो कुछ भी यूज कर लो डिटर्जन से लेकर सब कुछ वहाँ पर कुछ भी काम नहीं किया लास्ट में उसके हजबन ने कुलाडी लेकर उसको बिल्कुल तोड़ दिया बुरा क्योंकि वो बहुत स्केरी लग रहा था और उसके बाद वो लोग सो गया पता है और फिर उसके बाद उन्होंने एक पैरानॉर्मन इंवेस्टिगेटर को बुलाया और कहा कि देखिए यहाँ पर ऐसा क्यों हो रहा है यहाँ पर ऐसा स्केरी फेस क्यों बना है बार बार लोगों का तो बाद में जब उसका मिस्ट्री अन्रिविल किया गया तो यह पता चला कि असल में उन्होंने किचन को तोड़ा और कुछ हद तक किचन के नीचे उन्होंने गड़ा किया और उन्हें उसके बाद यह पता चला कि एक नहीं बलकि वहाँ पर बहुत सारे लोगों के dead bodies पढ़े हुए है बहुत सा लोगों के कंकाल पढ़े हुए थे आसे एंड उनके kitchen के नीचे इतने सारे dead bodies पढ़े हुए थे और सबसे ज़्यदा जो dead bodies का concentration था वो 10 feet नीचे था एंड वहाँ पर बहुत सारे अलग अलग तरह के हड्डियां भी मिली मतलब वहाँ पर बहुत सारे हड्डियां तो मिली बट कुछ हड्डियां 700 साल तक पुरानी थी एंड फिर उन लोगों ने वहाँ से सारे डड़ बॉडिस एंड कंकाल और हड्डियों को वहाँ से अटा के वहाँ पर पूजा कराई एंड फिर उसको भड़ दिया वापस से यहाँ तक सब कुछ ठीक है है ना बट फिर से किचन में एक दो नहीं बलकी पाथ छे फेसेस बनने लगे फ्लोर में अपने आप एंड फिर उन्होंने उस किचन को पूरी तरह से सील्ड कर दिया एंड वो आज तक सील्ड ही है इस रियल स्टोरी में जो लेडी थी और उनका नाम मैं आपको फिर से बता देता हूँ उनका नाम है मारिया गोमेज पैरीरा सच में यह स्टोरी काफी स्केरी एंड क्रिपी है